गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, स्वागत है आपका Prepp Pointers में। टुडे is thirtieth of August और आज जो सेवन टॉपिक्स मैं आपको कवर करवाने वाला हूं उसको एक बार ब्रीफली देख लेते हैं। परसीड मीटियोर शावर ये क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। मीटियोर क्या होता है, मीटियोरॉइड क्या होता है, मीटियोराइट क्या होता है, कोमेट क्या होता है, ये छोटी छोटी टर्म्स कभी कभी एग्जाम में पूछ लेता है, सो उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पे बात करेंगे। एक इकोनॉमी वाले सेक्शन से थोड़ा सा मैं कहूँगा डिफिकल्ट सा टॉपिक है जो शायद आपने कभी इससे पहले नहीं सुना होगा। ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप ये क्या होता है, अभी आरबीआई ने अपने इंटरेस्ट रेट के अंदर क्या-क्या चेंजेस करने वाली है और जो इन्वेस्टर्स हैं वो किस तरह से उसके लिए रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, वो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। क्योंकि इकोनॉमी से अगर आप देखेंगे एग्जाम में ज़्यादातर क्वेश्चंस वो कीवर्ड्स के फॉर्म में ही पूछे जाते हैं, उसके आसपास के अंडरस्टैंडिंग के बारे में पूछे जाते हैं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा सा ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है जी, चलो पिनाका हल्का सा टॉपिक है, दो मिनट का, वो आपको यहाँ पे बताऊंगा मैं। पिनाका एक बेसिकली, अ, एक, एक डिफेंस इक्विपमेंट, अ, वेपन है जो हम लोग इंडिया डेवलप कर रहे हैं, उसके बारे में बात कर सकते हैं। हवर फ्लाई क्या होता है, जम्मू कश्मीर के कुछ साइंटिस्ट ने वहाँ पे एक हवर फ्लाई का नया स्पीसीज डिस्कवर किया है। एक्चुअली पिछले चार पाँच सालों में देखोगे ना आप, कश्मीर के अंदर कई सारी, अ, जो है फ्लाइज को डिस्कवर किया गया है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा सा बात कर सकते हैं। Because, uh, environment ecology में आपको पता है हमेशा से ऐसे सवाल आते हैं, कोई नए स्पीसीज के बारे में दो तीन सवाल आपको हर बार एग्जाम में देखने को मिलते हैं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर सकते हैं। नील कुरिंजनी क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। कल भी मैंने आपको इस वेरिएंट के बारे में बताया था जो कि, अ, वेस्टर्न घाट के अंदर पाया जाता है। अ, नीलगिरी हिल्स के ऊपर ये स्पेशल तरह का एक फ्लावर होता है, उसके बारे में बात कर सकते हैं। नील कुरिंजी। International space station I C, I S S के बारे में बात करेंगे, क्योंकि एक इंडियन ओरिजिन की, हाँ तो वो अमेरिकन सिटीजन है बट इंडियन अमेरिकन, अ, ओरिजिन की है, सुनीता विलियम्स, उनका नाम आपने शायद सुना भी होगा, एस्ट्रोनॉट हैं, वो अभी स्टक हो गई हैं I S S के अंदर, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में, वहाँ पे फंस गई हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा, अ, एस्क्यू टर्सिया ये क्या है, इसके बारे में बात कर सकते हैं। चलिए, तो पहला टॉपिक है परसीड मीटियोर शावर। थोड़ा आपको पिक्चर दिखा देता हूँ, शायद आपको तब, अ, थोड़ा और बेटर क्लियर हो जाएगा। ये देखिए इसकी पिक्चर है, ये जो आपको लाइन सी नजर आ रही है ना, ये बेसिकली मीटियोराइट्स हैं, मीटियोर्स हैं। जब अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर एंट्री करते हैं तो ये बर्न आउट हो जाते हैं। ये देखिए जरा, बर्न आउट होने की वजह से क्या होता है, आपको ऐसा लगता है कि भाई ये तो टूटते हुए तारे हैं। कई बार लोग इसको बोलते भी हैं अभी तारा टूट रहा है, फिल्मों वगैरह में कई बार दिखाया जाता है ना ऐसा कि अच्छा तारा टूट रहा है, उसकी एक विश मांग लो, आपकी विश पूरी हो जाएगी। जबकि ये सिर्फ एक फिजिकल फिनोमिना होता है। ये मीटियोर्स होते हैं जो अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंट्री करते हैं, जैसे ही हमारे मेसोस्फीयर के अंदर जनरली एंट्री करते हैं तो वो बर्न आउट हो जाते हैं, because बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन हो जाता है, है ना।
उस कॉन्टेक्स्ट में। तो ये पी, ये जो परसीड मीटियोर शावर है ये हर साल होता है, जुलाई के महीने से लगभग लगभग शुरू होता है और लगभग लगभग पूरा महीना लेट अगस्त तक चलता है। लेकिन इसकी जो हाईएस्ट पीक जो मीटियोर शावर की होती है वो 11 और 12 13 तारीख को थी, मतलब आज भी है। अगर आप नदर्न हेमिस्फीयर में हो तो ऑब्वियसली आप सभी लोग नदर्न हेमिस्फीयर के अंदर ही हैं। आप रात को मिडनाइट से लेके अर्ली मॉर्निंग तक इसको देख सकते हो। तो आपने करना कुछ नहीं है, बस छत पे चढ़ जाना है और आसमान की तरफ ऐसे मुंह खोल के देखते रहना है, मुंह भी आंख खोल के कि कुछ आपको दिखेगा तो आपको शायद दिख सकता है, ठीक है। पर थोड़ा सा बात कर सकते हैं कि परसीड मीटियोर शावर बेसिकली है क्या। देखिए, एक कोमेट होता है, उसका नाम होता है स्विफ्ट टटल, ठीक है। कोमेट यूजली हमारे सोलर सिस्टम के बाहर से आते हैं, जो सोलर सिस्टम के जस्ट बाहर का जो एरिया होता है वहां से कुछ कोमेट्स अर्थ की तरफ आते हैं और ये अपने साथ कोमेट्स ना बहुत कुछ लेके आते हैं। ये अपने साथ आइस लेके आएंगे, डस्ट पार्टिकल्स लेके आएंगे, कुछ सॉलिड पार्टिकल्स लेके आते हैं, बहुत कुछ इनके साथ होता है। कोमेट की पिक्चर आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए कोमेट आपको इस तरह से नजर आते हैं, ठीक है। ये कोमेट की पिक्चर है, आपने शायद कभी देखा भी होगा जिंदगी में। तो ये कोमेट्स ना हमारे सोलर सिस्टम को विजिट करते रहते हैं और कभी-कभी वो अर्थ से भी दिखाई देते हैं। तो ये जो स्विफ्ट टटल जो कोमेट है, ये जब आया था बहुत साल पहले तो अपने साथ कुछ डस्ट पार्टिकल्स वगैरह और हल्के हल्के सॉलिड पार्टिकल्स लेके आया था। वही सॉलिड पार्टिकल्स हैं जो आज अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर एंट्री कर रहे हैं, उन्हीं को हम लोग आज मीटियोराइट शावर कह रहे हैं, बस और कुछ नहीं है। कोमेट चला गया, लेकिन उसके जो छोड़े हुए पार्टिकल्स थे लेफ्ट आउट, वो आज भी हमें दिखाई देते हैं इस तरह के शावर के रूप में। नदर्न हेमिस्फीयर आपको दिख सकता है, आप थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा। जिस कॉन्स्टेलेशन से आ रहे हैं उसे कहते हैं पर्सियस कॉन्स्टेलेशन, ठीक है। एक ग्रुप ऑफ स्टार्स है जहां से ऐसा लगता है कि वो आ रहे हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में याद रखना। अच्छा, ये बहुत बड़े नहीं होते हैं, बहुत ही टाइनी होते हैं, सैंड पार्टिकल टाइप्स, बहुत बहुत छोटे छोटे होते हैं। तो देर आर 99.999% चांसेस के वो अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर ही बर्न आउट हो जाते हैं, लेकिन कभी कभी रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में वो अर्थ के सरफेस पे भी आ सकते हैं। कोई डैमेज नहीं करते हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि छोटे से पार्टिकल होते हैं। हाँ, अगर बड़ा पार्टिकल होता तो शायद वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर ही सकता है, लेकिन कभी यहाँ पहुँचते नहीं हैं, क्योंकि जब अर्थ के एटमॉस्फेयर में ये पहुँचते हैं तो टेम्परेचर यूजली 1600 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है बिकॉज ऑफ द फ्रिक्शन, और ये यूजली बर्न आउट हो जाते हैं। 97 किलोमीटर अबव द ग्राउंड ये लगभग लगभग पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं, ठीक है। कोमेट के बारे में हल्का सा बात कर सकते हैं। आपसे देखा एग्जाम में सिंपली पूछेगा वो, ये टर्म देगा स्विफ्ट टटल, आपसे पूछेगा कि Swift Tuttle was recently news, this term was recently news, what it is, ठीक है। तो आपसे पूछेगा वो कोमेट है, कोई मून है किसी का, कोई सैटेलाइट है, कुछ भी पूछ सकता है। तो ये आपने याद रखना है ये एक कोमेट है।
यही वो कोमेट है जिसकी वजह से ये मीटियोराइट जो है अभी अर्थ के ऊपर आते हैं। ये कोमेट हर साल 133 इयर्स के बाद हमें दिखाई देता है। ये कोमेट लास्ट टाइम 1632 के अंदर दिखाई दिया था, उसके बाद 1992 में दिखाई दिया था, और अभी 2126, तो हम लोग तो कोई जिंदा होंगे ही नहीं, है ना, हमारे बच्चे ही होंगे, बच्चों के बच्चे होंगे, उनको ये दिखाई देगा। तो अपना तो चांस गया इस कोमेट को देखने का, ठीक है, इतना आपने थोड़ा सा याद रखना है। पहले ऐसा माना जा रहा था कि ये जो कोमेट है जब वो हमें विजिट करेगा ट्वेंटी वन, अ, ट्वेंटी सिक्स के अंदर, तो शायद ये बहुत ज़्यादा डैमेज कर सकता है कोमेट और ये अर्थ से टकरा सकता है। यूजुअली कोमेट अर्थ से टकराते नहीं है, बट फिर भी कैलकुलेशंस की गई। बाद में थोड़ा सा और डिटेल कैलकुलेशन किया गया तो पता चला कि नहीं, ऐसा होने वाला नहीं है। शायद 3044 के अंदर ये अर्थ के नज़दीक से पास हो सकता है, तो ये हिट नहीं करेगा, तो टेंशन वाली बात नहीं है, अर्थ सेफ है फिलहाल इस कोमेट से तो सेफ है। हो सकता है कोई दूसरा मीटियोराइट बड़े वाला आ जाए, जैसे पहले भी पास्ट में कई बार आ चुके हैं। लेकिन आपको थोड़ा सा कुछ टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए। एस्ट्रॉइड क्या होता है, ठीक है। देखिए, ऐसा माना जाता है कि बहुत आ, साल पहले मार्स और जुपिटर इनके बीच में भी एक प्लेनेट हुआ करता था बिलियंस ऑफ ईयर्स अगो, लेकिन एक बहुत बड़ा पार्टिकल या फिर बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट उससे टकराया और वो टूट गया, और उस प्लेनेट के जो ब्रोकन पीसेस हैं वो आज भी जुपिटर और मार्स के बीच में घूम रहे हैं। ज़्यादातर तो छोटे-छोटे हैं, लेकिन कुछ थोड़े बड़े भी हैं, उन्हीं को हम लोग कहते हैं एस्ट्रॉइड्स, ठीक है। जुपिटर और मार्स के बीच में देखने को मिलते हैं। ये कभी-कभी एक्चुअली काफ़ी अर्थ को भी विजिट करते हैं, मोस्टली ये एटमॉस्फेयर के अंदर बर्नआउट हो जाते हैं। मीटोराइट जो होते हैं ना वो थोड़े से एस्ट्रॉइड से छोटे वाले साइज के होते हैं, होती सेम ही चीज़ है, कंपोजिशन सेम होता है, लेकिन थोड़े छोटे वाले को मीटोराइट बोल देते हैं। जब तक ये स्पेस में होते हैं हम इन्हें मीटोराइट कहते हैं। टाइनी डस्ट पार्टिकल्स भी हो सकते हैं, क्रिकेट बॉल के जैसा भी हो सकता है, बड़ा साइज भी हो सकता है। लेकिन वो जब अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर एंट्री करते हैं तो उनका नाम बदल जाता है, उसे हम लोग मीटियोर्स कहते हैं। ध्यान रखना, चीज सेम ही है ये, जैसे गंगाधरी शक्तिमान है, शक्ति गंगा, गंगा, गंगाधरी शक्तिमान है, वैसे ही है, ठीक है। स्पाइडरमैन वाला एग्जाम्पल भी दे सकते हो, पीटर पार्कर। मीटियोराइट जब वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में नहीं होता, मीटियोर्स जब वो अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर आ जाता है, जब वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में आता है, फ्रिक्शन की वजह से लाइट क्रिएट होती है, और कई बार इसको हम लोग बोलते हैं शूटिंग स्टार। फिर आप विश भी मांगते हैं बहुत सारे लोग। लेकिन आपको मैंने पहले बताया 99.99% टाइम्स वो एटमॉस्फेयर के अंदर बर्नआउट हो जाता है, लेकिन जब वो अर्थ पे पहुंच जाता है उसको हम लोग कहते हैं मीटियोराइट्स, उसे कहते हैं मीटियोराइट्स। कोमेट का मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। इसके अंदर डस्ट होती है, रॉक्स होती है, आइस होती है, और इसकी एक टेल होती है, ठीक है। कोमेट की एक ऐसे टेल होती है। तो जैसे अगर सन इस साइड में है अगर सन यहाँ है तो इसकी जो टेल है वो सन से अपोजिट साइड में होती है, ठीक है। ऑब्वियसली बात है भाई, आप जब बाइक पे जा रहे होते हो तो आपकी बाल, आपके जो बाल हैं वो आगे की तरफ थोड़ी उड़ेंगे, पीछे की तरफ उड़ेंगे, तो समथिंग लाइक दैट, ठीक है। चलो उस कॉन्टेक्स्ट में आपने इसको याद रखना है। ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप, देखिए अगर आप इस आर्टिकल को इस तरह से पढ़ने बैठोगे ना, एक लाइन से लेकर दूसरी लाइन तक, तो शायद आपको उतना समझ में नहीं आएगा। अगर आपने इकोनॉमी को पहले से बहुत अच्छे से नहीं समझा है तो इंटरेस्ट रेट्स क्या होती हैं, आरबीआई कैसे काम करता है, इन्वेस्टर्स को आरबीआई कैसे इन्फ्लुएंस करता है, वो सारी चीज़ें। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा सिंपल वे में बताने की कोशिश करता हूँ, हालांकि ये थोड़ा टॉपिक बड़ा है, कि ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप होता क्या है, कैसे काम करता है। एक इसको एक दो एग्जाम्पल के साथ आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। आप ये देखिए, जैसे मान लो ये कोई बैंक है, अच्छा इसमें लिखा हुआ है ना ओवरनाइट, तो मतलब ये एक रात के लिए काम करता है, ये इंटरेस्ट रेट। तो जैसे मान लो कोई बैंक है, बैंक का नाम है जी एक्स वाई जेड, ओके। बैंक ने किसी से पैसा लिया, ठीक है, बैंक भी तो पैसा लेता ही है ना, हमसे भी तो पैसा लेता है बैंक। बैंक ने किसी से पैसा लिया तो लेट से वो किसी फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट के ऊपर लिया कि भैया two percent, three percent, four percent, लेकिन बैंक ने यही पैसा आगे दिया, किसी को दिया, लोन दे दिया, लोन। लेकिन ये जो इंटरेस्ट रेट बैंक ने दिया है वो फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट पे नहीं दिया है, वो फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे दिया है। फ्लोटिंग का मतलब होता है कि ये स्टेबल नहीं होता, अप एंड डाउन हो सकता है, कम भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है। ध्यान रखें, बैंक ने जो पैसा लिया है वो फिक्स्ड लिया है, लेकिन जो उसने दिया है वो फ्लोटिंग लिया है, ओके। ये जो फिक्स इंटरेस्ट रेट हम लोगों ने फिक्स कर दिया और एक फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट हम लोगों ने जो मार्केट के हिसाब से वो डिसाइड हो जाता है। अब मान के चलिए अगर ये फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट अगर सिक्स परसेंट हो गया और ये जो फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट है जहां से बैंक ने पैसा लिया है अगर ये एट परसेंट है, बैंक को तो नुकसान हो गया, क्योंकि एट एक एट परसेंट इंटरेस्ट रेट पे बैंक ने लिया है और सिर्फ सिक्स परसेंट पे बैंक ने दिया है, तो बैंक को तो सीधा सीधा दो परसेंट का घाटा हो गया, बैंक लॉस में चला गया, है ना। अब इस सारे सिस्टम को थोड़ा सा रेक्टिफाई करने के लिए, इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम लोग एक नई स्कीम लेके आए, ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप। इसमें ये बैंक क्या करते हैं, अपने रिस्क को कम करने के लिए किसी एक दूसरे डीलर के साथ डील करते हैं। अब देखिए जो फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट है ना, ये कोई फिक्स नहीं होता ऑब्वियसली, ये आज कम हो सकता है, कल ज्यादा हो सकता है, दो घंटे बाद ही चेंज हो सकता है, तो इसमें थोड़ा रिस्क रहता है काफी ज्यादा, थोड़ा फ्लक्चुएटिंग होता है। अब बैंक ने क्या किया, डीलर से डील किया और उसको कहा कि भाई आप ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप का यूज करिए। तो ये डीलर क्या करते हैं, ये गैम्बलिंग करते हैं एक तरह से। तो ये बैंक से क्या बोलेंगे कि आप ये टेंशन मुझे दे दीजिए, ठीक है, अब मुझे नुकसान हो या मुझे फायदा हो, डजेंट मैटर, आप मुझे दे दीजिए। तो बैंक जो है वो ये जो स्वॉप होता है फ्लोटिंग और फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर, वो उस डीलर के थ्रू हैंडल कर लेता है। अब उस डीलर को कमीशन मिलता है इसके बीच में, उसको फायदा भी हो सकता है, नुकसान भी हो सकता है। बैंक का तो फायदा ही फायदा हो गया, ठीक है, क्योंकि वो टेंशन उसने ले लिया। इसे हम लोग ओवरनाइट इंडेक्स स्वॉप कहते हैं एक तरह से। ये सब डिपेंड करता है कि ये फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट कितना है। अगर फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट कम है फिर तो बैंक को बेनिफिट हो गया, अगर बहुत ज्यादा हो गया फिर बैंक को नुकसान भी हो सकता है, वाइस वर्सा भी हो सकता है, कंडीशनल डिपेंड करता है आप बैंक पैसा दे रहे हो या पैसा ले रहे हो। लेकिन ये जो फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट है ये आरबीआई के ऊपर डिपेंड करता है, है ना, आरबीआई इसको डिसाइड करता है। तो आरबीआई की पॉलिसी के हिसाब से ये फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट जैसे ही ऊपर नीचे होता है तो बैंक्स का प्रॉफिट और बैंक का लॉस उसके ऊपर डिपेंड करता है। उसके लिए वो डीलर के साथ डील करते हैं। और इसके बीच में जो, जैसे मैंने आपको यहाँ पे टू परसेंट बताया, ये जो अभी एट परसेंट और सिक्स परसेंट के बीच का डिफरेंस था, राइट, इसको हम लोग आपस में क्या करते हैं, एक तरह से डिवाइड कर लेते हैं। एक तो ये एग्जाम्पल हो गया जो मैंने बैंक को लेके यहाँ पे बताया है। एक दूसरा एग्जाम्पल भी आप कर सकते हो, जैसे कंपनी ए है और एक है company B. Okay, company B A ने पैसा बोरो किया है एक फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट पे, पैसा बोरो किया फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट पे, लेट से एट परसेंट। लेकिन जो कंपनी बी ने पैसा बोरो किया है वो किया है फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे, ठीक है, लेट से इट इज सिक्स परसेंट। लेकिन ये तो फ्लोटिंग है, सिक्स से फाइव पॉइंट फाइव भी हो सकता है, सिक्स पॉइंट फाइव भी हो सकता है। अब ये क्या करती हैं, दोनों कंपनी आपस में अग्रीमेंट करती हैं कि देख भाई मैंने फिक्स पे लिया है, तूने फ्लोटिंग पे लिया है, तो एक अग्रीमेंट करते हैं। उस अग्रीमेंट का मतलब होता है ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप। अब जैसे मान लीजिए इन्होंने क्या किया, वैसे साल में चार बार होता है तो तीन तीन महीने का होता है ये जो इनके बीच में अग्रीमेंट होता है। तो तीन महीने के बाद ये देखा जाएगा कि कंपनी ए कितना इंटरेस्ट रेट पे कर रही है और कंपनी बी कितना कर रही है। जैसे तीन महीने के बाद अगर कंपनी एट परसेंट कर रही है और कंपनी सिक्स परसेंट कर रही है, तो इसका मतलब कंपनी ए वो टू परसेंट एक्स्ट्रा कर रही है। तो इस दो परसेंट को कंपनी बी कॉम्पनसेट करेगी, ठीक है, इसको वो कॉम्पनसेट करेगी। अब मान लो तीन महीने के बाद कंपनी ए तो एट परसेंट कर ही रही थी फिक्स, और कंपनी बी मान लो यहाँ पे नाइन परसेंट कर, कर रही है आफ्टर थ्री मंथ्स, तो ये जो वन परसेंट है ये कंपनी ए कंपनी बी को कॉम्पनसेट करेगी, क्योंकि दोनों ने अग्रीमेंट किया हुआ है कि देख मैं तेरा नुकसान नहीं होने दूंगा, जो तुझे नुकसान होगा तेरी भरपाई मैं करूंगा। अब नुकसान तुम्हें भी हो सकता है, मुझे भी हो सकता है। अगर मुझे नुकसान हुआ तो तुम मुझे कंपनसेट करोगे, तुम्हें हुआ तो मैं तुम्हें कंपनसेट करूंगा। इसे कहते हैं ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप। तो ये जो इन्वेस्टर्स होते हैं, जो कंपनीज होती हैं, वो इन चीजों का यूज करती हैं।
ठीक है, आरबीआई अभी क्या कर रही है, इंटरेस्ट रेट को वो रिव्यू कर रही है, इन्वेस्टमेंट को रिव्यू कर रही है, जो एफपीआई है हमारी फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट वगैरह है उनको रिव्यू कर रही है। और मार्केट में एक ऐसा मैसेज गया है कि शायद इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो सकते हैं, उसी लिए ओवरनाइट जो इंडेक्स स्वैप मार्केट है हमारे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गई है। ठीक है, और 96% तक का उन्होंने अब तक यूज़ कर लिया है। जब से जेपी मॉर्गन के अंदर इंडियन जो बॉन्ड है, इंडियन गवर्नमेंट बॉन्ड है, वो इंडेक्स हुआ है, तब से इंटरनेशनल मार्केट में इंडियन बॉन्ड की काफ़ी ज़्यादा डिमांड बढ़ गई है। आपको बताता चलूँ, डिमांड जितनी ज़्यादा होती है इंटरेस्ट रेट उतना ही कम होता है। डिमांड जितनी कम होती है इंटरेस्ट रेट उतना ही ज़्यादा आपको देना पड़ता है। जैसे अमेरिकन गवर्नमेंट की जो बॉन्ड है मार्क, उसकी मार्केट में बहुत डिमांड है, इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा डिमांड है, इसलिए अमेरिकन कंपनी बहुत कम इंटरेस्ट रेट में भी पैसे का जुगाड़ कर सकती है, क्योंकि सब उसकी डिमांड करते हैं डॉलर की। इंडियन गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती है। ये कुछ समस्या हमारे यहाँ पे होती है। ठीक है, तो अब तक 2.1 ट्रिलियन रुपीस का एक्सचेंज ओवरनाइट स्वैप के अंदर हो चुका है। ये मैंने आपको पूरे का पूरा बता दिया क्या होता है ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप। एग्जांपल मैंने आपको दे दिया, उस एग्जांपल से समझोगे तो आपके लिए बेटर है। लेकिन आपको ये, ये एक, एक, एक तरह से इन्वेस्टमेंट टूल होता है, एक डेरिवेटिव होता है। ठीक है, जो इन्वेस्टमेंट्स की जाती हैं इन्वेस्टर्स के द्वारा इस मार्केट में, उनके द्वारा एक्सचेंज रेट को फिक्स करने के लिए ये किया जाता है। अर्ली नाइन्टीज़ के अंदर इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। मैंने आपको बता ही दिया कि इंटरेस्ट रेट जो फिक्स होता है और जो फ्लोटिंग होता है उसके बीच का ये एक गैप होता है बेसिकली, जो एक दूसरी पार्टी दूसरी पार्टी को करती है। क्यों करते हैं, पर्पस क्या था? पर्पस यही है कि भाई अगर कंडीशन एकदम से बहुत फ्लक्चुएट हो जाए, एडवर्स हो जाए, उस समय पे आप अपने नुकसान को थोड़ा सा कम कर सकते हो। ठीक है, इसलिए इसको रखा गया था। इस कॉन्टेक्स्ट में इसको याद करें। लेकिन जिन बच्चों ने इकोनॉमी नहीं पढ़ा है आज तक कभी भी जिंदगी में, खासकर यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से, तो आप फिलहाल इस टॉपिक को थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हो। ठीक है, एक बार जब आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स कवर हो जाएंगे इकोनॉमी के स्टैंडर्ड टॉपिक से, तब आप जाके इस टॉपिक को पढ़ोगे, तभी समझ में भी आएगा। आप तक आपने पढ़ा ही नहीं इन्फ्लेशन क्या होता है, इंटरेस्ट रेट क्या होता है, कैपिटल मार्केट कैसे काम करती है, आरबीआई के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं, सेबी का क्या रोल होता है, क्या स्टॉक एक्सचेंज कैसे काम करता है। जब तक ये बेसिक चीज़ आपको पता ही नहीं है, ये टॉपिक आपको समझ में ऑब्वियसली आएगा नहीं। पहले आप ना बेसिक्स कवर करें इकोनॉमी में, फिर जाके आप इस तरह के टॉपिक्स को पढ़ो। हाँ, जिन्होंने पढ़ रखा है उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है। पिनाका, तो हमारा जो डीआरडीओ है ना, defence research and the development organisation, ये अभी एक नया वेपन बनाने की कोशिश कर रहा है, पिनाका एम के थ्री। ठीक है, इसकी रेंज हो जाएगी थ्री हंड्रेड किलोमीटर से ज़्यादा। लेकिन पहले भी है हमारे पास ये, लेकिन पहले इसकी रेंज बहुत ज़्यादा नहीं है। हमारे पास अभी तक जो है वो 90 किलोमीटर तक का है, जो कि अभी टेस्टिंग फेज में ही चल रहा है।
40 किलोमीटर वाला भी टेस्टिंग फेज में चल रहा है और हम लोग बना रहे हैं 300 किलोमीटर तक का। तो एक ऐसी मिसाइल हम लोग बनाएंगे, जो ये ट्रक होते हैं आपको दिख ही होगा पिक्चर में, इनसे हम इनको लॉन्च कर सकते हैं। ये दोनों तरह की हो सकती हैं, गाइडेड भी हो सकती हैं और अनगाइडेड भी हो सकती हैं। गाइडेड का मतलब ये होता है कि एक मिसाइल जो जहां से चलती है और जहां टारगेट को हिट करती है, पूरे रास्ते में उसको कंप्यूटर के द्वारा गाइड किया जाता है कि तुम्हें कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है। एक होती है अनगाइडेड, आपने एक बार उसको यहाँ से लॉन्च कर दिया, अपना रास्ता खुद ढूंढ लेगी, आपको उसको बार बार बताने की जरूरत नहीं है। ये समझदार बच्चे होते हैं, एक बार समझा दिया तो खुद ही समझ जाते हैं, उसको गाइडेड बोलते हैं। ठीक है, चलो हवर फ्लाई। सो ये आपको दिख ही रही होगी हवर फ्लाई, पिक्चर तो मैटर भी नहीं करती है, पिक्चर तो नहीं दिखाएगा यूपीएससी आपसे, बट हाँ कुछ कश्मीरी साइंटिस्ट ने हवर फ्लाई का एक नया स्पीसी डिस्कवर किया है। ठीक है, आपने इसको याद रखना है। It is also called flower fly, क्योंकि ये जो फूल होते हैं, फ्लावर्स होते हैं, उनको हो, अरे हवर का मतलब, हवर का मतलब ही होता है ना कि मंडराना, फूल के चारों तरफ मंडराना। और ये क्यों मंडराते हैं? क्योंकि इनको नेक्टर चाहिए, इनको वहां से फूड चाहिए, ये इनको पोलन चाहिए होता है, उसको ये खाते हैं एज अ फूड सोर्स, और फिर ये पोलिनेशन भी करते हैं ऑब्वियसली। तो ये कॉन्सेप्ट आपको थोड़ा सा यहाँ पे समझना पड़ेगा। ठीक है, इसमें ज़्यादा और इसमें कुछ यहाँ पे था नहीं, तो आपको यहाँ जैसे बता ही दिया कि जो अडल्ट होते हैं वो नेक्टर खाते हैं, पोलन खाते हैं। ठीक है, और जो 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 लार्वा होता है, मैगट होता है, वो इंसेक्ट वगैरह भी खा सकता है। ठीक है, डिपेंड करता है। दुनिया भर में ये पाया जाता है, ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट्स के अंदर इसको देखने को मिलता है, लेकिन हाँ टेम्परेट एनवायरनमेंट्स के अंदर भी अभी पिछले कुछ सालों में इसको डिस्कवर किया गया है, बिकॉज क्लाइमेट चेंज की वजह से टेम्परेचर इंक्रीज यहाँ पे हो रहे हैं। ठीक है, पिक्चर देख के आपको समझ में आ गया कैसा होता है। इसका एक फ्लाई हेड होता है, शॉर्ट एंटीना होता है, बल्ज होता है, बस थोड़ा थोड़ा वो याद रखें, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। ये देखिए ज़रा, ठीक है, ये इसका यहाँ पे एंटीना है, ठीक है, ये इसके फ्लाइज हैं, पैर वैर हैं, बस इतना कोई आपसे पूछेगा नहीं। ठीक है, चलो नील कुरिंजनी, ये देखिए जरा, पिक्चर आपको दिख ही रही होगी। तो नील मतलब नीला, ठीक है, और जब हम लोग बात करते हैं नीलगिरी हिल्स की, वो जो नाम पड़ा है नीलगिरी हिल्स, वो बेसिकली इसी फ्लावर के लिए पड़ा है। ठीक है, नील कुरिंजी। कल भी मैंने आपका इसका एक वेरिएंट बताया था जो सात सालों में एक बार ब्लूम करता है। नील कुरिंजी बारह सालों में, ट्वेल्व ईयर्स में एक बार ब्लूम करता है। तो इंपॉर्टेंट तो है ही, राइट। अभी न्यूज में इसीलिए है क्योंकि पहले इसको आईयूसीएन ने अपनी रेड लिस्ट के अंदर नहीं डाला हुआ था। अब रेड लिस्ट, आईयूसीएन की रेड लिस्ट ने इसको थ्रेटेंड की कैटेगरी में रख दिया है, और एक्सपर्ट्स का ऐसा कहना है कि आने वाले दस पंद्रह सालों में ये थ्रेटेंड से ज़्यादा हायर कैटेगरी में चला जाएगा, ये वल्नरेबल हो जाएगा।
क्योंकि हैबिटेट लॉस काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, क्लाइमेट चेंज भी हो रहा है, टूरिस्ट एक्टिविटी बढ़ रही है और लोग इसको कलेक्ट करना पसंद करते हैं। ऑब्वियसली बात है भाई, कोई फूल अगर 12 साल में अगर ब्लूम कर रहा है तो लोग उसको छोड़ेंगे थोड़ी, क्योंकि अब तो वो 12 साल के बाद ही आएगा। तो इसका एक वैसा भी सोशल मीडिया की वजह से भी जो है ये काफ़ी पॉपुलर हो गया है और लोग इसको कलेक्ट करते हैं अनऑथराइज्ड तरीके से। वो एक रीज़न इसका यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नज़र आता है, ठीक है। इसके टोटल 34 सब पॉपुलेशंस मिलती हैं इसी के अंदर में, जिनमें से ज़्यादातर हाई अल्टीट्यूड पे ही होती हैं। इन और 33 जो सब पॉपुलेशन है वो पाई जाती है वेस्टर्न घाट में, और एक जो सब पॉपुलेशन है वो पाई जाती है ईस्टर्न घाट में। सब पॉपुलेशन का मतलब ये होता है कि टाइप होता है, ठीक है। नील कुंजनी के छोटे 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 बहुत सारे टाइप होते हैं, सब ब्लू कलर के ही होते हैं, सब बारह साल में होते हैं, लेकिन हल्का फुल्का वेरिएशन होता है, किसी की हाइट में, किसी के हल्का सा जीन्स के अंदर, ठीक है, किसी का थोड़ा टाइम में कब वो ब्लूम करते हैं, उस थोड़ा हाइट पे, वो सब एक पाया जाता है ईस्टर्न घाट में, 33 पाए जाते हैं वेस्टर्न घाट में, ठीक है। चलिए, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, तो भाई एस्ट्रोनॉट हैं सुनीता विलियम जी और उनके साथ एक आदमी और गए थे। तो आइडिया ये था कि ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जाएंगे, आठ दिन के लिए वहां पे रहेंगे, थोड़ा रिसर्च वगैरह वर्क करेंगे और आठ दिन के बाद वहां से वापस आ जाएंगे। आइडिया ये था। लेकिन ये जिस व्हीकल में वहां पे गए थे उसके अंदर कुछ टेक्निकल इश्यूज हो गए और अभी वो वहां पे काफी दिन से स्टक हो गई हैं और ऐसा माना जा रहा है कि शायद अभी सात आठ महीने और भी वहां पे स्टक हो सकती हैं जब तक टेक्निकल इश्यूज दूर नहीं होते हैं। तो हम लोग तो घर में ही थोड़ा सा फंस जाते हैं दो दिन के लिए, चार दिन के लिए, तो हमें परेशानी हो जाती है। ये मोहतरमा तो स्पेस के अंदर इंडियन इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में फंस गई हैं, स्टक हो गई हैं, उनको वापस आना था लेकिन आ नहीं पा रही हैं। थोड़ा सा आपको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में पता होना चाहिए, पिक्चर आपको यहाँ पे दिखाया हुआ है। International space station human beings के द्वारा बनाया गया लार्जेस्ट मैन मेड ऑब्जेक्ट है इन द स्पेस, ठीक है। जब कोल्ड वॉर एंड हुआ, अमेरिका रशिया थोड़े से क्लोज आए, तो 1980, 1998 के अंदर इसको लॉन्च किया गया। कई सारी कंट्रीज के कंट्रीब्यूशन से ये बना है, जिसमें अमेरिका का नासा, रशिया का Roscosmos, Japan JAXA, Europe ESA, Canada का सीएसए। यहाँ से भी एग्जाम में सवाल आ चुका है, 2019 में पूछा गया था कि ये जो एजेंसी है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करती है, जिसके अंदर जाक्सा और रोस्कोस्मो ये दिया हुआ था। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको लगती है ना, ये दो नंबर फ्री में होते हैं आपके एग्जाम में। आपको लग रहा हो सर ये ऐसे सवाल आते हैं क्या? आते हैं, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन, बिल्कुल डिट्टो फैक्ट जिसमें कुछ दिमाग नहीं लगाना, वैसे सवाल भी यूपीएससी पूछ लेता है।
तो जैसे वो बसों में मैगजीन मिलती है ना, वो दस दस रुपए वाली, दस रुपए में जीके वाली मैगजीन, कहीं कभी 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 वैसे क्वेश्चन आ जाते हैं, लेकिन वैसे रैंडमली नहीं आएंगे, कुछ ना कुछ हुआ होगा तो पूछेगा आपसे वो। जैसे यहाँ पे सुनीता विलियम्स स्टक हो गई हैं तो आपसे इस तरह की चीज़ें पूछ लिया, कोई एजेंसी के बारे में पूछ लिया, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में पूछ लिया, भाई कितनी हाइट पे है, है ना। तो ये लगभग 400 किलोमीटर पे जो लो अर्थ ऑर्बिट है वहां पे इसको सेटअप किया गया है। अर्थ के चारों तरफ एक रेवोल्यूशन ये 90 मिनट में कवर करता है, 28,000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये चलता रहता है, ठीक है। बस इसमें ज़्यादा कुछ और है नहीं, जो था मैंने आपको बता दिया। एस्क्यूटर्शिया, एस्क्यूटर्शिया क्या है, देखिए ये, ये एक स्पाइडर है, बेसिकली एक मकड़ी है, और ये एक नया स्पीसी हम लोगों ने डिस्कवर किया है वेस्टर्न घाट्स के अंदर, ठीक है। एक ग्राउंड ड्वेलिंग स्पाइडर है, ये ज़्यादातर अपना टाइम ग्राउंड पे स्पेंड करना पसंद करती है रादर देन ट्रीज। एक इसकी बड़ी खास बात है। कहाँ पे इसको देखा गया है? इसको देखा गया है सेंदुर्नी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर, ठीक है। क्या खाती है भैया ये? ये आंट ईटिंग स्पाइडर है, चींटियां वगैरह खाती है, ठीक है। इसके जो मेल का साइज होता है 2.54 और जो फीमेल होती है उनका साइज थोड़ा बड़ा होता है 3.2 mm, ठीक है, इतना होता है। बाकी आप इसकी पिक्चर देख लीजिए, येलो ब्राउन परसोमा होता है, क्रीमी वाइट कलर की इसकी जो है लेग्स होती हैं, और उसके अलावा जिसका जो एक हेड होता है डबल हेड होता है, इसका जो अबडोमन होता है वो थोड़ा ओवल शेप का होता है। बस छोटी छोटी चीज़ें याद कर सकते हो तो इसको कर लेना, ठीक है। चलो आज यहीं पे समाप्त करते हैं। मेंस मास्टर्स के अंदर ऑलरेडी आपका टॉपिक अपलोड हो चुका है। वो जो टॉपिक हम लोग ने लैंडस्लाइड के बारे में किया था, क्योंकि केरला में जिस तरह से वेनाड के अंदर जो लैंडस्लाइड हुआ, इतने सारे लोगों की अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे डेथ हुई है, तो लैंडस्लाइड एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। रेगुलरली लैंडस्लाइड हो, चाहे अर्बन फ्लडिंग हो, हीट वेव है, इस तरह के जो डिजास्टर्स है ना, जो काफ़ी फ्रिक्वेंटली इंडिया में होते हैं, यहाँ से काफ़ी सारे सवाल आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो उसको थोड़ा सा ध्यान रखें आप लोग। चलिए आज यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you very much, all the best, जय हिंद।